नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दें, साथ ही बेल आइकन दबा दें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं उसका मैसेज और नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो मैं इस वक्त खड़ा हूं Aishbagh स्टेशन पर और Aishbagh स्टेशन पर आप मेरे पीछे देख सकते हैं जो टिकट विंडोज़ हैं, यहाँ पे अभी आपको सन्नाटा पसरा दिख रहा है। लेकिन अक्टूबर के बाद यहाँ पर लगेगी लंबी लंबी कतारें और भीड़, क्योंकि पूर्वोत्तर रेलवे ने जो डिसीजन लिया है, एक निर्णय लिया है कि 16 जोड़ी एक्सप्रेस ट्रेन और 5 मेमू ट्रेन जो हैं वो अब लखनऊ जंक्शन से नहीं चलेंगी, उनको यहाँ पर Aishbagh स्टेशन से होकर के मानक नगर के रास्ते Kanpur भेजा जाएगा। जिन 16 ट्रेनों की बात अभी हो रही है उसमें मुख्यतः गोरखपुर से मुंबई की तरफ जाने वाली Kushinagar Express भी है, जो अभी फिलहाल मल्हौर से दिलकुशा होकर चारबाग उत्तर रेलवे के स्टेशन से होकर जाती है, उसको भी बारास्ता गोमती नगर, बादशाह नगर, Aishbagh से मानक नगर होकर भेजा जाएगा। राप्ती सागर है जो गोरखपुर से त्रिवेंद्रम एर्नाकुलम जाती है, Gorakhpur Okha है, गोरखपुर से बांद्रा जाने वाली Awadh Express है, उत्सर्ग एक्सप्रेस है जो Kanpur तक जाती है, छपरा से आती है, और गोरखपुर से जो सिकंदराबाद, जो भी दक्षिण भारत गुजरात की ट्रेनें जो भी Kanpur होके जाती हैं, Kaifiyat Express है, वो Aishbagh में उसका 5 मिनट का अब ठहराव दिया जाएगा और वो सभी ट्रेनें अब Aishbagh होकर के मानक नगर की जो नई बाईपास लाइन बनी उससे होकर के Kanpur होकर अपने गंतव्य स्टेशन को जाएंगी। जो अभी खबरें आ रही हैं उसके हिसाब से 5 मेमू ट्रेनें भी लखनऊ जंक्शन नहीं जाएंगी, वो मानक नगर से ही Kanpur चली जाएंगी। अभी तक जो न्यूज़ आ रही है उसके हिसाब से अक्टूबर में इनकी प्लानिंग है कि वो 16 ट्रेनें यहाँ शिफ्ट की जाएं Aishbagh पर। मुझे भी लगता है शायद उसमें थोड़ा सा भी 1-2 महीना विलंब होगा, क्योंकि पैसेंजर रेल रिजर्वेशन सिस्टम जो होता है PRS, उसमें एंट्री होती है, अखबार में विज्ञापन निकलता है रास्ता बदलने का कि अब ये ट्रेनें इस तारीख से, उसमें एक तारीख दी जाती है जब तक रिजर्वेशन हो चुका है, उसके बाद की कोई डेट दी जाती है कि उसके बाद से वो ट्रेन जितनी भी रेलगाड़ियां हैं Aishbagh होके जाएंगी। और Aishbagh को पैसेंजर रिजर्वेशन सिस्टम जो होता है PRS, उस यात्री रिजर्वेशन सिस्टम में Aishbagh स्टेशन को फीड किया जाएगा और Aishbagh होकर के सारी ट्रेनें 5 मिनट का यहाँ ठहराव होगा और यहीं से बाईपास के रास्ते मानक नगर होकर ट्रेन Kanpur जाएंगी। तो ये Aishbagh से जो ताज़ा खबर है, जो एक न्यूज़ है, आपको ये अपडेट दे रहा हूं मैं TRAINS AND TRAVEL में। So keep watching Trains and Travel, और अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है, मेरे चैनल पसंद है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में ज़रूर से इसको शेयर करें। Thanks for watching.